आप चाहते हैं कि आपके बाल बहुत जल्दी ग्रो करें, आपके जो नेल्स हैं यानी कि नाखून बहुत ही ज़्यादा मजबूत बने, आप चाहते हैं कि आपकी विश बहुत ही जल्दी मैनिफेस्ट हो, तो आज मैं आपको बहुत ही खास रिचुअल बताने वाली हूँ जो आप कर सकते हैं पूर्णिमा पे। हाँ जी, माघ पूर्णिमा आ रही है 24 फरवरी 2024 को, जो कि शनिवार वाला दिन है। और ऑलरेडी इससे रिलेटेड मैंने एक उपाय बता दिया है जो कि ट्रिपल टू पोर्टल से रिलेटेड है। वो वीडियो नहीं देखा तो वो भी आप देख लीजिएगा, वो आप आज भी कर सकते हैं। ठीक है, तो आज का दिन पूरा है तो वो भी आप कर सकते हो। साथ ही साथ जो मैं रिचुअल आपको बताने जा रही हूँ, इस रिचुअल को भी आप ज़रूर से कीजिएगा, परिवर्तन आप ज़रूर से देख पाएंगे। तो आपको करना क्या है, सिंपली अगर आप चाहते हैं कि आपके बालों की ग्रोथ बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाए, तो वैसे तो कहा जाता है कि पूर्णिमा पे कट नहीं करने चाहिए, लेकिन हल्के से ट्रिम आज के दिन आपको ज़रूर कराने चाहिए। अगर आप बालों को हल्का सा ट्रिम आज के दिन कराते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी जो हेयर ग्रोथ है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो रही है। साथ ही साथ अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके जो नेल्स हैं वो बार-बार टूट जाते हैं या वो कमज़ोर हैं, हालांकि बाकी सारी चीज़ें भी मायने रखती है, लेकिन आज के दिन आप ट्राई करके देखिएगा, हल्का सा या तो उनको ट्रिम कर दे या उनको फाइल कर दे, इससे भी जो नेल्स की ग्रोथ है वो आपकी बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाएगी। आप चाहते हैं कि आपकी जो स्किन है वो बहुत ही ज़्यादा चमकदार बने, आपकी जो आंखों की रोशनी है वो बहुत अच्छी हो जाए, आप चाहते हैं कि आपकी जो ऊर्जा है वो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव हो जाए, और आपको लगता है कि आपके आसपास हमेशा नज़र लगती रहती है और वो ब्रेक हो जाए, आपके अंदर एक अच्छा ही एक अट्रैक्शन और ग्लो आ जाए, तो उसके लिए भी आपको रेमेडी बताने जा रही हूँ। आपको करना क्या है, रोज़ वाटर जो गुलाब जल होता है ना वो आप ले लीजिए, उसको पानी में थोड़ा सा आप मिक्स कर लीजिए, और ये जो पानी है आप किसी भी कांच की बॉटल में या कांच के ग्लास में आप ले लेंगे या कांच के कटोरे में ले लीजिए, नहीं है तो मिट्टी का कोई बर्तन होगा उसमें आप ले लीजिए। अब इसके ऊपर मलमल का कपड़ा लगा दीजिए या कांच से ही इसको ढक के आपको चंद्रमा की रोशनी में रखना है पूर्णिमा वाली रात को। अगर ये आप इसको चंद्रमा की रोशनी में नहीं रख सकते तो आप इसको अपने घर के पूजा स्थान पे रख लें, लेकिन कोशिश करें कि अगर आपको लगता है कि टेरेस से भी चंद्रमा की रोशनी वहाँ पे आएगी तो टेरेस पे, बालकनी में आपको मौका मिलेगा, वहाँ पे आप इसको रख देंगे तो वो जल्दी से काम करेगा। ठीक है, अब आपको इसको रख देना है। इसी के साथ साथ आप जिस कंघी से अपने बाल बनाते हैं उस कंघी को भी आप चंद्रमा की रोशनी में रखते हैं। साथ ही साथ छोटा सा आईना अगर आपके पास कोई भी शेप का होगा तो एक आईना भी रख दीजिए। फिर आप अगर कोई क्रीम या ऑयल आप अपने बॉडी पे यूज़ करते हैं तो वो cream bottle as it is जैसी है वो बॉटल, वो सब चंद्रमा की रोशनी में आप रख दीजिए। ठीक है, अब नेक्स्ट दिन आपको ये सारी चीज़ें जो है वो आपको अंदर ले लेनी है, लेकिन सूरज उगने से पहले। अगर आप नहीं भी उठते तो एक दिन आपको थोड़ा सा जल्दी यहाँ पे उठना होगा और सारी चीज़ों को आपको अंदर ले लेना होगा। फिर आपको क्या करना है, जो आईना मैंने आपको बताया उस आईने में सबसे पहले आप अपना चेहरा देखेंगे और एक स्माइल देंगे। अब इस आईने को आप पूरे घर में इसको घुमाएंगे।
ठीक है, मतलब दीवारें, जो फर्नीचर है वो उस आईने के अंदर दिखना चाहिए। इसको अच्छे से अपने घर में आप हर एक कमरे में घुमा लीजिए और बाद में आप इसको रेगुलर इस्तेमाल कर सकते हैं। वो कितने भी साइज़ का आईना हो सकता है, अगर इतना बड़ा है तो इतना बड़ा, छोटा है तो छोटा, जो भी हैंड वाला मिरर होता है कोई भी आप वो ले लेंगे और इसको आपको चंद्रमा की रोशनी में रखना होगा। तो चंद्रमा की जो सारी एनर्जी है वो उस आईने के अंदर आ जाएगी और वही एनर्जी फिर आपके घर में रिलीज़ होगी। और जब आप ये घर में घुमा रहे होंगे तो ज़रूरी नहीं कि आपको नहा के करना है, जैसे आप उठेंगे उसी वक्त ये इमीडिएटली आप ये घुमा लीजिएगा, तो तुरंत के तुरंत आपके घर में वो पॉजिटिव एनर्जी कैच हो जाएगी। ये वाला जो मैंने आपको बताया नहीं, अगर आप हर पूर्णिमा भी करते हैं तो इससे आप देखेंगे कि आपके घर में सुख शांति बरकरार होती चली जा रही है। साथ ही साथ जो आपने कंघी रखी है, क्रीम तेल जो रखा है, इसको इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए, बहुत जल्दी फ़र्क आएगा। जो आपने पानी वहाँ पे रखा है उस पानी से आपको आंखों पे छींटे मारने हैं, अपना मुंह धोना है। वही पानी घर के सभी मेंबर्स यूज़ कर सकते हैं और उसी पानी को आप चाहें तो नहाने के पानी में भी डाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो ज़्यादा बहुत सारा पानी भी बना के रख सकते हैं अलग-अलग बॉटल्स में। इस पानी को आप चाहें तो एक हफ्ता दस दिन भी पानी को चला सकते हैं, रोज़ थोड़ा-थोड़ा ऐड करते जाइए। पीने के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पे गुलाब जल डाला है, लेकिन अगर आपको पीने के लिए बनाना है तो उसके लिए बिना गुलाब जल वाला भी एक पानी आप अलग से तैयार करके रख सकते हैं। ठीक है, तो ये पानी पीने से भी अगर कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा गुस्से वाला है आपके घर में तो वो थोड़ा सा शांत हो जाएगा। किसी को डिप्रेशन की प्रॉब्लम है तो वो दूर हो जाएगी। बच्चे अगर आपको लगता है कि कहना नहीं मानते, बहुत ज़्यादा हाइपर है, तो ये पानी पिलाने से फ़र्क आएगा। ज़रूरी नहीं कि पूरा पानी पिलाना है, आपको मिक्स करके थोड़ा-थोड़ा देते रहिए उनको। लेकिन इस पानी को आपको पकाने में इस्तेमाल नहीं करना, वो रॉ एज इट इज़ पीना है किसी में भी मिक्स करके। ठीक है, बस इस बात का ध्यान रखना, भले एक चम्मच आप उसमें मिलाएं। तो ये है छोटी सी रेमेडी, लेकिन है बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली रेमेडी। इसको कीजिएगा ज़रूर, इसका फीडबैक भी मुझे ज़रूर से दीजिएगा। जो आज मैंने बताया है ये ज़रूर से श्योर शॉट काम करता है, बस आपको विश्वास रखने की ज़रूरत है। तो एक बार एक करके ज़रूर से देखिएगा और मुझे ज़रूर से बताइएगा। तो मैं हूं indu ahuja, हम मिलेंगे अगले एपिसोड में। तब तक आप मस्त रहें, खुश रहें। नमस्कार।